अब देखो डिसऑनर्ड में क्या होता है, बिल्स receivable, एडजस्टमेंट नंबर अपने अकॉर्डिंग यहाँ वाले नंबर से मत चलना। बिल डिसऑनर्ड, एक तो होता है बिल डिसऑनर्ड और एक होता है बिल डिस्काउंटिंग फिर डिसऑनर्ड। पहले दोनों को समझ लेते हैं। देखो मिस्टर ए, इसने सामान बेचा मिस्टर बी को, सामान बेचा मान लेते हैं बीस हजार रुपए का, ठीक है। तो इसके पास सामान बेचा, सिर्फ सामान सामान बेचा बीस हजार का, तो ए बोलेगा मेरे डेटर जो है बीस हजार है, समझिए बात को। लेकिन अगर बी से मैंने कोई चीज रिटर्न में लिखित ले लिए हैं, रिटर्न में क्या लिखा कि बी भाई तू मुझे लिख के दे दे कब पेमेंट देगा, तो बी ने लिख दिया आई प्रॉमिस और एक बिल्स ऑफ एक्सचेंज दे दिया दैट इज बी आर, और बोलता है कि मैं प्रॉमिस करता हूं कि मैं तुझे ना पंद्रह हजार रुपए दे दूंगा। तो अब जो डेटर है वो बीस का नहीं रहेगा, क्योंकि इसके पास बी आर आ चुका है बिल्स receivable, तो डेटर में से माइनस हो जाता है हमारा बी आर पंद्रह हजार, यानी जो मेरा डेटर बचेगा वो बचेगा सिर्फ और सिर्फ कितने का, पांच हजार का, और बिल्स receivable जो होगा वो कितने का होगा हमारा पंद्रह हजार। अब दोनों चीजें अलग अलग, दोनों हैं एसेट्स, लेकिन दोनों क्या हो चुका है, अलग अलग हो चुका है। समझ रहे हो बात, यहां तक पता है? यानी सबसे पहला फंडा पता चल गया, बी आर से ही, डेटर से ही बी आर निकलता है, ठीक है। अब मान लो इसने टाइम दिया था कि भैया ये पैसा मैं तुम्हें दो महीने बाद दूंगा, अगर दो महीने बाद दूंगा तो ऐसे सिचुएशन में ये पैसा हमें जब दो महीने बाद मिलेगा तो हमारा बैंक बढ़ जाएगा और बी आर घट जाएगा, यही होगा ना, पैसे मिल गए। लेकिन अगर ये देने से मना कर दे, डिसऑनर्ड हो जाए, तो डिसऑनर्ड का मतलब भैया पैसे देने से मना कर दिया, ये गारंटी फेल हो गई, तो ऐसे सिचुएशन में ये जहां से आया था वहीं चला जाएगा, यानी ये बी आर माइनस हो जाएगा आपका पूरे पंद्रह हजार। अब तो बचा नहीं ना बी आर, क्योंकि उसने मना ही कर दिया, और वापस से डेटर जो आपका पांच हजार था उसके अंदर वापस से बी आर ऐड होके पंद्रह हजार और डेटर बन जाएगा आपका कितना, बीस हजार। पहले इस बात को समझिए, यानी जब बी आर डिसऑनर्ड होता है तो डेटर बढ़ जाता है और बी आर घट जाता है। ये समझा है आपने? देखिए हाँ, जब बी आर डिसऑनर्ड होगा तो less from B R add in debtor. Clear है ऐसा क्यों हो रहा है? चलिए इसका आगे भी देख लेते हैं हम। अब मान लीजिए एक और एग्जांपल लेते हैं हम, ठीक है।
मिस्टर ए है और मिस्टर बी है। अब इसने सामान इसको बीस हजार रुपए का बेचा है और इसने पूरे बीस हजार रुपए का मान लेते हैं गारंटी भी दे दिया। कितने का गारंटी दे दिया? बीस हजार का गारंटी दे दिया। अब नाउ ए को ना इसने बोला कि मैं पेमेंट जो दूँगा वो दो महीने बाद दूँगा। किसने बोला ये बात? ये बात बी ने बोला कि भाई मैं तुम्हें दो महीने के बाद पेमेंट कर दूँगा। लेकिन जैसे ही इसको पता चला दो महीने के बाद पेमेंट मिलेगा, ए ने क्या करा, ए ने फटाफट से इसको पैसे की जरूरत थी, ये भाग गया बैंक के पास और बैंक से बोला भैया इसके पैसे दो महीने बाद आपके पास आ जाएँगे, इसको कर दो डिस्काउंट। इसको क्या कर दो, यानी प्लीज मुझे पैसे दे दो। बैंकर ने क्या करा, इसको इसके बदले अठारह हजार रुपए दे दिए और बाकी का डिस्काउंट काट लिया। ऐसे सिचुएशन में अब इसके पास तो बीआर है या नहीं है, बैंकर के पास है और इसके पास पैसे आ चुके हैं, लेकिन अब ये दो महीने बाद पैसे देने से मना कर देता है। तो दो महीने बाद जब पैसे देने से मना करता है तो ये किसको मना करेगा, बैंक को या फिर ए को? क्योंकि ए के पास तो बीआर है ही नहीं। जब बैंक को मना करेगा तो बैंक क्या करेगा, ए का बैंक खाता माइनस कर देगा। ए का बैंक खाता बोलेगा भाई मैंने तेरे को पहले पैसे दिए थे, अब तेरा बैंक खाता क्या कर रहा हूँ मैं, माइनस कर देगा। ठीक है, पहले तो ये समझो बैंक अकाउंट क्या होगा इसमें माइनस। दूसरा, दूसरा इसके पास बीआर बैंक वाला वापसी देगा, किसको देगा बैंक वाला वापसी बीआर, और ए फिर वापसी किसको दे देगा, और फिर से हमारा डेटर की कंडीशन बढ़ जाएगी उस केस में, क्योंकि हमारा डेटर बन गया है और बैंक क्या हो गया, माइनस हो गया। तो ये कब पॉसिबल है, जब डिस्काउंटिंग हो जाए। जब डिस्काउंटिंग नहीं होगा तो सिंपल था, पीछे देखा डिस्काउंटिंग के केस में। तो अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, एक तो क्या होगा, बीआर डिस्काउंटिंग डिसऑनर्ड होगा तो बैंक में से माइनस हो जाएगा और ऐड हो जाएगा डेटर में, क्योंकि ज्यादातर पर्सन जो है वो सोचते हैं डिसऑनर्ड हुआ तो डिसऑनर्ड पे ही रहते हैं, लेकिन डिस्काउंटिंग डिसऑनर्ड अलग बात है और सिर्फ डिसऑनर्ड अलग बात है। सिर्फ डिसऑनर्ड में ये ट्रीटमेंट है BR minus add in debtor, और डिस्काउंटिंग डिसऑनर्ड में बैंक माइनस और ऐड इन। समझ में आ रही बात आपको? ठीक है, हाँ बैड नहीं, मना किया है कि मैं ये बिल का पैसा नहीं दूँगा। अब ए ऐसा थोड़ी बोला मैं परमानेंट नहीं दूँगा। अब ए उससे बोलेगा भाई तेरा बिल तो डिसऑनर्ड हो गया, मेरे को पैसे दे, तू वैसे ही पैसे दे दे। गारंटी फेल हुआ है, अब वो जिंदा है लेकिन पैसे तो लेंगे उससे, ठीक है। तो इसी के अंदर क्वेश्चन में एडजस्टमेंट यही दिखेगा आपको, ए डिसऑनर्ड अ चेक पाँच हजार रुपए not receive expected date twenty percent amount will be recover. तो ये चेक के ऊपर है, तो चेक का भी ऐसा ही रहेगा कि चेक डिसऑनर्ड होगा तो बैंक हमारा क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। और बोलता है twenty percent amount will recover, twenty percent मतलब पाँच हजार का, अ, जो ट्वेंटी परसेंट होता है रिकवर होगा। और जो चेक डिसऑनर्ड हुआ वापस से डेटर बढ़ जाएगा, क्योंकि हमने किसी डेटर से ही तो चेक लिया होगा, ठीक है। चलिए आगे एक और देखें, स्टॉक ओवर वैल्यूड का, या अगली क्लास में करें, एक क्लास और लगेगा एडजस्टमेंट में। पहले यहाँ तक देखिए किसी का डाउट।